नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका RKCLASSESS में। दोस्तों, बिहार दरोगा 75 डेज की सीरीज में आज हम लोग 2020 के महत्वपूर्ण current affairs को कवर करेंगे। ये भाग दो है। इससे पहले हम लोगों ने पार्ट वन को कवर कर लिया है। अगर आपने उसे नहीं देखा है तो उसे जाकर आप जरूर देखें। इसके अलावा पार्ट वन का लेक्चर जो है आपको हमारे telegram चैनल पर मिल जाएगा PDF। इसका भी लेक्चर आपको हमारे telegram चैनल पर मिल जाएगा PDF। और यदि आपने अभी तक telegram को ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, telegram ज्वाइन कर लीजिए। इसके अलावा जितने भी लेक्चर्स होते हैं सभी के PDF आपको वहां पर मिल जाएंगे। दोस्तों, यदि आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें, पास वाले बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आगे आपको जानकारी मिल सके। इसके अलावा इसमें जो भी प्रश्न है वो आपको एक बार में याद हो जाएंगे। केवल आपको करना ये है कि इसे एक बार ध्यान से पूरा देखना है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का current affairs पार्ट 2। हमारा पहला प्रश्न है, भारत की पहली ई लोक अदालत की शुरुआत किस राज्य के हाई कोर्ट ने की? तो ध्यान रखना है, भारत का पहला ई लोक अदालत शुरू किया है छत्तीसगढ़ ने। ठीक है, भारत का पहला ई लोक अदालत शुरू किया है छत्तीसगढ़ ने। छत्तीसगढ़ की गवर्नर है अनुसुईया उइके। ठीक है, Indravati national park, Kanger national park, Guru Ghasidas राष्ट्रीय पार्क, ये सब कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ में। इसके अलावा देखें अगर बात किया जाए तो तामोर पिंगला, बरना बापारा, बादल कोहल, सीता नदी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है ये सारा जो है छत्तीसगढ़ में है। ध्यान रखना है इसको। इंद्रावती, कांगेर, गुरु घासीदास, तामोर पिंगला, बरना बापारा, बादल कोहल, सीता नदी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी छत्तीसगढ़ में है। छत्तीसगढ़ की गवर्नर है अनुसुईया उइके। नेक्स्ट कहता है, डीआरडीओ ने किस हैवी ड्रॉप सिस्टम को विकसित किया या बनाया? तो डीआरडीओ ने जो हाल ही में हैवी ड्रॉप सिस्टम बनाया है इसका नाम है एफ सेवन। ठीक है, इसका नाम है एफ सेवन। और देखिए डीआरडीओ ने ही जो है एक पीपी किट बनाया था जिसका नाम था अल्ट्रा स्वच्छ। ध्यान रखना है, डीआरडीओ का हेडक्वार्टर दिल्ली में है और इसकी स्थापना जो है 1958 में हुई थी। ठीक है, और जब डीआरडीओ स्थापित हुआ था उसी वर्ष जो है 1958 में ही नासा भी स्थापित हुआ था, जो कि हम लोगों ने पिछले लेक्चर में देखा था। तो क्या ध्यान रखना है, डीआरडीओ ने एक हैवी ड्रॉप सिस्टम बनाया जिसका नाम एफ सेवन है। डीआरडीओ का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और डीआरडीओ उन्नीस सौ अट्ठावन में स्थापित हुआ था। और डीआरडीओ ने ही एक पीपीई किट अल्ट्रा स्वच्छ को बनाया है, ध्यान रखना है। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न कहता है कि किसके बारे में पता लगाने हेतु या पता करने के लिए भारत सरकार ने ट्रेस केंद्रीय उपकरण पहचान रजिस्टर पोर्टल लॉन्च किया है। क्या लॉन्च किया है? ट्रेस केंद्रीय उपकरण पहचान रजिस्टर। तो ये पता किया है खोए हुए मोबाइल के बारे में पता लगाने के लिए ये उपकरण लॉन्च किया गया है, ध्यान रखिए। अगला क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है, कहता है दुनिया के सबसे बुजुर्ग पोप कौन बने? दुनिया के सबसे बुजुर्ग पोप कौन बने? तो ये बने हैं पोप बेनेडिक्ट, है ना, फिफ्टीन। पोप बेनेडिक्ट, ध्यान रखना है। पोप बेनेडिक्ट क्या? तो दुनिया के सबसे बुजुर्ग पोप बने हैं। अगला सवाल देखिए, कहता है एनजीटी ने किसकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया जिसने ऑयल इंडिया लिमिटेड के असम के बागान के तेल कुएँ में विस्फोट की जाँच की अध्यक्षता की? तो ध्यान रखिए एनजीटी के द्वारा बीपी कटके, ध्यान से सुनिएगा, एनजीटी के द्वारा बीपी कटके की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया और इस समिति ने क्या किया तो ऑयल इंडिया लिमिटेड के असम के बागान के तेल कुएँ में जो विस्फोट हुआ उसके बारे में जाँच किया। किसने जाँच किया? बीपी कटके ने। क्या जाँच किया? तो असम के बागान के तेल के कुएँ में जो है विस्फोट हो गया था, ठीक है। और ये जो बीपी कटके का गठन, जो समिति का गठन किसने किया था? एनजीटी ने, ध्यान रखिए। अब ऑयल इंडिया लिमिटेड आया है तो ध्यान रखिए इसके जो चेयरपर्सन है इनका नाम है सुशील चंद्र मिश्रा। कौन है? सुशील चंद्र मिश्रा। और एनजीटी का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में। क्लियर है? अब देखिए अभी तक आप लोगों ने, हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ लिया। तो हम लोगों ने पढ़ा था कि पहला ई लोक अदालत किस राज्य ने शुरू किया? छत्तीसगढ़ ने, है ना। छत्तीसगढ़ की गवर्नर उकैया अनसुईया उइके। डीआरडीओ ने एक हैवी ड्रॉप सिस्टम F7 बनाया, है ना। डीआरडीओ का मुख्यालय दिल्ली उन्नीस सौ अंठावन में स्थापित हुआ और डीआरडीओ ने ही एक पीपी किट अल्ट्रा स्वच्छ भी बनाया था। अगला प्रश्न देखिए, कहता है कि हर्षवर्धन ने, अर्थ साइंस मंत्री हर्षवर्धन ने कौन सा ऐप जारी किया जिसके जरिए शहर के मौसम के पूर्वानुमान और उससे संबंधित अन्य सूचनाएँ मिलेगी? तो मौसम के बारे में जानकारी लेने के लिए मौसम ऐप ही लॉन्च किया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कहता है जो बाइडन यूएसए के छियालीसवें राष्ट्रपति बने, इन्हें कितनी सीटें मिली? तो ध्यान रखिएगा जो बाइडन जो हैं ये अमेरिका के छियालीसवें राष्ट्रपति बने हैं, इन्हें कुल 290 सीटें प्राप्त हुई, 290। ध्यान में रखना है कितनी सीटें, 290।
बात किया जाए तो कहता है US first female vice president बनी है कमला हैरिस, ध्यान रखिए, है ना। अब देखिए एक प्रश्न ये तो बन गया कि कितना सीट मिला 290, ये भी तो पूछ सकता है कि कितना नंबर के राष्ट्रपति बने, तो छियालीसवें, इसे भी ध्यान में रखना है। अब पहली महिला उपराष्ट्रपति कमला हैरिस। अब एक भी ये भी ध्यान में रख लीजिए कि जो बाइडेन और कमला हैरिस ये दोनों जो है कौन पार्टी से संबंधित है, डेमोक्रेटिक पार्टी से। क्लियर हो गया, डेमोक्रेटिक पार्टी से 290 सीट लाया जो बाइडेन ने और कमला हैरिस पहली महिला उपराष्ट्रपति बनी। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, आईआरडीए ने 9 सदस्यीय कार्यदल का गठन किया है जिसकी अध्यक्षता में ड्रोन इंश्योरेंस की अध्यक्षता की जाएगी। तो किसकी अध्यक्षता में आईआरडीए ने इस समिति का गठन किया है? तो ध्यान रखना है अंजन डे, अंजन डे की अध्यक्षता में आईडी आईआरडीए ने एक 9 सदस्यीय कार्यदल का गठन किया है, अंजन डे। अगला सवाल काफी महत्वपूर्ण है, कहता है कि किस देश की हागिया सोफिया संग्रहालय को मस्जिद में बदल दिया गया? ठीक है, ये जो हागिया सोफिया संग्रहालय है ये किस देश में था जो कि अब मस्जिद में बदल दिया गया है? तो ध्यान रखिए ये था तुर्की में। कहाँ पर? तुर्की में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तुर्की की अगर राजधानी की बात की जाए तो ये है अंकारा। क्या है तुर्की की राजधानी? अंकारा। और मुद्रा अगर बात की जाए तो टर्की लीरा, लीरा ध्यान में रखिएगा, राजधानी अंकारा, मुद्रा टर्की लीरा, है ना। तो ध्यान रखिए एग्जाम में अगर कभी राज्य राजधानी या करेंसी वगैरह पूछा जाता है तो लेटेस्ट जो देशों में जो घटनाक्रम हुई है उसी से पूछा जाएगा, तो इस तरह के प्रश्नों को जरूर ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, किस राज्य की सड़क परिवहन निगम ने महिला हेल्पलाइन दामिनी शुरू किया है? तो ध्यान रखना है उत्तर राज्य सड़क परिवहन निगम ने महिला हेल्पलाइन दामिनी को शुरू किया है। क्लियर हो गया, दामिनी किसने शुरू किया? उत्तर प्रदेश के सड़क परिवहन निगम ने। क्लियर है। अब उत्तर प्रदेश से देख लीजिए तो गवर्नर की बात की जाए तो आनंदीबेन पटेल, ठीक है। उत्तर प्रदेश में नरोरा थर्मल पावर है, कई दफा ये सब क्वेश्चन पूछा गया है, ध्यान रखिएगा। गवर्नर कौन? आनंदीबेन पटेल। नरोरा थर्मल पावर कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में। दुधवा नेशनल पार्क कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में, ठीक है। अब देखिए उत्तर प्रदेश के कुशीनगर हवाई अड्डे को अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे में अपग्रेड किया गया है।
है ना? ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। कुशीनगर हवाई अड्डे को अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा में जो है अपडेट किया गया है। अगला है मिशन वृक्षारोपण 2020, ये योजना भी जो है उत्तर प्रदेश के द्वारा शुरू किया गया और इस योजना के तहत 25 करोड़ पौधे लगाए जाएँगे। तो यूपी से इतना बात हमें ध्यान में रखना है। क्या क्या? तो भैया उत्तर प्रदेश सड़क परिवहन निगम ने महिला सुरक्षा के लिए या महिला हेल्पलाइन दामिनी शुरू किया है। उत्तर प्रदेश की जो राज्यपाल है, जो गवर्नर है, ये आनंदीबेन पटेल है, ठीक है। नरोरा थर्मल पावर यूपी में है, दुधवा नेशनल पार्क भी यूपी में है। कुशीनगर एयरपोर्ट को अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट में अपग्रेड किया गया है और मिशन वृक्षारोपण 2020 जिसमें कि 25 करोड़ पौधे लगाए जाएँगे, उत्तर प्रदेश ने शुरू किया है। क्लियर है? आगे देखते हैं। कहता है कि किस कंपनी ने नैस्कॉम फ्यूचर स्किल्स के साथ भागीदारी की ताकि भारत में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में छात्रों को कुशलता मुहैया कराया जा सके। तो देखिए ये कंपनी है माइक्रोसॉफ्ट। माइक्रोसॉफ्ट ने नैस्कॉम फ्यूचर स्किल्स के साथ भागीदारी की और ये भागीदारी क्यों की है? ताकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में छात्रों को कुशलता मुहैया कराया जा सके। तो ध्यान रखना है ये कंपनी कौन है? नैस्कॉम। अभी हाल ही में देखिए नैस्कॉम ने पाँच नए भाषा को अपने ट्रांसलेटर ऐप में जोड़ा है। ये कौन कौन सा है? तो गुजराती, मराठी, पंजाबी, कन्नड़, मलयालम, इन पाँच नए भाषाओं को नैस्कॉम ने अपने ट्रांसलेटर ऐप में जोड़ दिया है। गुजराती, मराठी, पंजाबी, कन्नड़, मलयालम। नैस्कॉम का अगर हेड की बात की जाए तो ये है प्रवीण राव, इंपॉर्टेंट है। और अगर सीईओ की बात की जाए तो सत्या नडेला। ध्यान रखिए दोनों महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकता है, ठीक है। आगे देखते हैं, कहता है कि भारतीय नौसेना ने एंटी टारपीडो डिकाय सिस्टम शामिल किया, इस प्रणाली का नाम क्या है? तो ध्यान रखिए नौसेना के द्वारा जो एंटी टारपीडो डिकाय सिस्टम शामिल किया गया है इसका नाम है मारीच। क्या नाम है? मारीच। मारीच जो है डीआरडीओ ने बनाया था। डीआरडीओ का हेडक्वार्टर दिल्ली में है। ये उन्नीस सौ अंठावन में स्थापित हुआ था। नासा भी उन्नीस सौ अंठावन में स्थापित हुआ था, जो कि हम लोगों ने अभी देख लिया। अब देख लीजिए एक चीज, इंडियन नेवी डे 4 दिसंबर पहले भी पढ़ चुके हैं पार्ट वन में। इंडियन नेवी डे कब? 4 दिसंबर। और इसके जो अभी हेड हैं ये हैं करमबीर, एडमिरल करमबीर सिंह। ध्यान रखिएगा एडमिरल करमबीर सिंह।
अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, पश्चिमी अफ्रीका राज्य आर्थिक समुदाय का नया चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया? E C O W A S. पश्चिमी अफ्रीका राज्य आर्थिक समुदाय जो है इसका नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है नाना अकुफो अडे को। किसे? नाना अकुफो अडे, और ये घाना के हैं, ध्यान रखिएगा। नाना जी को जो है पश्चिमी अफ्रीका राज्य आर्थिक समुदाय इकोवास का नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है, और ये जो है नाना अकुफो अडे ये घाना के हैं। अगर बात की जाए ई सी ओ डब्ल्यू ए इकोवास का हेडक्वार्टर तो यह है अबूजा नाइजीरिया में, ये भी ध्यान रखिएगा, अबूजा नाइजीरिया में है ना। हमेशा आपसे W T O W H O इसका हेडक्वार्टर नहीं पूछा जाएगा, है ना, वो पुराना हो गया, तो ध्यान रखिएगा ये कहाँ पर है, अबूजा नाइजीरिया में। नेक्स्ट कहता है सऊदी अरामको के बाद दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी एनर्जी कंपनी कौन सी बन गई है? तो पहले ये जान ली, जान लिए हम लोग कि सऊदी अरामको दुनिया की सबसे बड़ी जो है एनर्जी कंपनी है। दूसरा अगर बात किया जाए तो देखिए जैसे सभी लोग कहते हैं कि 2020 में अगर किसी को फायदा हुआ है तो यह रिलायंस इंडस्ट्री, छोटे स्कूल के बच्चों को, क्योंकि उन्हें स्कूल नहीं जाना पड़ा। ध्यान रखिएगा दूसरा सबसे बड़ा एनर्जी कंपनी बना है रिलायंस इंडस्ट्री सऊदी अरामको के बाद। क्वेश्चन नंबर पैंसठ बहुत महत्वपूर्ण है, कहता है कि अक्टूबर 2020-21 में किस खाड़ी राष्ट्र का पहला राष्ट्रीय चुनाव होगा? सोचिए 2020-21 में अक्टूबर में कौन सा ऐसा खाड़ी देश है जिसका पहला राष्ट्रीय चुनाव होगा? तो ये है कतर। कौन सा है? कतर में। ध्यान रखिएगा कतर में पहला राष्ट्रीय खाड़ी चुनाव होगा। अगर बात करें कतर की तो फीफा वर्ल्ड कप 2022 भी कतर में ही होगा और मुद्रा जो है कतर की ये रियाल है। ठीक है, फीफा वर्ल्ड कप 2022 कहाँ होगा? कतर में। कतर की मुद्रा रियाल। कतर क्यों चर्चा में रहा? तो भैया 2021 में ये पहला ऐसा खाड़ी राष्ट्र है जहां राष्ट्रीय चुनाव होगा। अगला देख लीजिए, गोरेला पेंड्रा मरवाही गोरेला पेंड्रा मरवाही किस राज्य का अट्ठाईसवां जिला बना है? तो ध्यान रखिए, गोरेला पेंड्रा मरवाही जो है ये छत्तीसगढ़ का अट्ठाईसवां जिला बना है। किसका? छत्तीसगढ़ का। छत्तीसगढ़ की अगर बात की जाए तो हम लोगों ने देखा कि गवर्नर है अनुसुईया उइके, सीएम है भूपेश बघेल। छत्तीसगढ़ ने ही पहला ई लोक अदालत शुरू किया। गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ में है, है ना। और छत्तीसगढ़ की स्थापना 2000 ईस्वी में हुई थी। इतना इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। छत्तीसगढ़ का एक अट्ठाईसवां जिला बना जिसका नाम है गोरिल्ला पेंड्रा मरवाही, ठीक है, ये अट्ठाईसवां है। एक चीज यहाँ पर और भी ध्यान रखिए, केरल का इकतीसवां जिला बना है विजयनगर, है ना। विजयनगर केरल का इकतीसवां जिला बना है। आगे कहता है भारत के रेडियो खगोल विज्ञान के जनक कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया? तो ध्यान रखिए गोविंद स्वरूप, जवाब है गोविंद स्वरूप। इन्हें रेडियो खगोल विज्ञान का जनक कहा जाता था और इनका हाल ही में निधन हो गया है, ठीक है। एनसीआरए के डायरेक्टर हैं जसवंत गुप्ता। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न कहता है कि छत्तीसवां आसियान शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ? तो ध्यान रखिए छत्तीसवां आसियान शिखर सम्मेलन वियतनाम के हनोई में हुआ है। कहाँ पर? वियतनाम के हनोई में। अगर बात की जाए कि छत्तीसवां आसियान शिखर सम्मेलन का थीम क्या था, तो ध्यान रखिएगा थीम वगैरह बहुत पूछ लिया जाता है, कोहेसिव एंड रिस्पॉन्सिव एशियन, ठीक है। वियतनाम की अगर करेंसी की बात की जाए तो ये है डांग। डांग कभी रॉन्ग नहीं होता, ये डायलॉग तो आपने सुना ही होगा, और बिल्कुल वो वियतनाम के लोगों के जैसे ही दिखता है अमरीश पुरी, डांग। देखिए सत्रहवीं समांतर रेखा नॉर्थ वियतनाम और साउथ वियतनाम के बीच में है। जैसे अड़तीसवीं समांतर रेखा किसके बीच में, एक बार आप कमेंट कर दीजिए अगर आपको पता है तो। फिलहाल यहाँ ध्यान रखिए सत्रहवीं समांतर रेखा नॉर्थ वियतनाम और साउथ वियतनाम के बीच में है। आसियान में देखिए दस देश हैं और इसका हेडक्वार्टर जो है अपना जकार्ता में है। क्लियर है। आसियान का छत्तीसवां सम्मेलन वियतनाम के हनोई में हुआ। इसका थीम था cohesive and responsive ASEAN. Vietnam की करेंसी है डोंग, ठीक है। नॉर्थ वियतनाम और साउथ वियतनाम के बीच सत्रहवीं समांतर रेखा। आसियान में कुल दस देश हैं। आसियान का मुख्यालय जकार्ता में। क्लियर है। अगला प्रश्न देखिए क्या कहता है, केन स्पीयर्स जिनका हाल ही में निधन हो गया, ये किस कार्टून श्रृंखला के निर्माता थे? केन स्पीयर्स, तो ये थे स्कूबी डू। ये कार्टून श्रृंखला है स्कूबी डू के निर्माता कौन थे? केन स्पीयर्स, ठीक है, इनका हाल ही में निधन हो गया है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए क्या कह रहा है, कहता है कि किस राज्य ने राज्य सड़क रूपांतरण परियोजना के कार्यान्वयन के लिए विश्व बैंक के साथ 82 मिलियन डॉलर ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो ध्यान रखिए, अपने राज्य सड़क रूपांतरण परियोजना के लिए हिमाचल प्रदेश ने, किसने? हिमाचल प्रदेश ने विश्व बैंक के साथ बिरासी मिलियन डॉलर ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किया है। ध्यान रखिएगा, अगर बात की जाए हिमाचल प्रदेश की तो जयराम ठाकुर हैं यहाँ के मुख्यमंत्री। हिमाचल प्रदेश ही पहला ऐसा राज्य है जिसने ई संजीवनी ओपीडी शुरू किया था। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, किस राज्य ने ई संजीवनी ओपीडी शुरू किया? तो ये शुरू किया है हिमाचल प्रदेश ने। इसके अलावा एक हिमाचल प्रदेश का एक योजना है निगाह योजना। निगाह, इसमें क्या है कि बाहर से आए लोगों को कोरोना वायरस के बारे में जानकारी प्रदान की जाती थी। ठीक है, अब देख लीजिए हिमाचल प्रदेश में कुछ महत्वपूर्ण पार्क है जो पूछ लिया जाता है। कहता है Pin Valley National Park, Pin Valley National Park, Great Himalayan National Park, ये बहुत बार पूछा गया है। Great Himalayan National Park, Indrakila National Park, Kheer Ganga National Park, Simbalbara National Park, ये सारा हिमाचल प्रदेश में है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, Pin Valley, Great Himalayan, Indrakila, Kheer Ganga, Simbalbara, ये सारा जितना नेशनल पार्क है हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? जयराम ठाकुर। ये हिमाचल प्रदेश क्यों पढ़ रहे हैं हम लोग? इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि इसने जो है विश्व बैंक के साथ बिरासी मिलियन डॉलर का समझौता किया है। और क्यों किया समझौता? तो अपने राज्य का सड़क रूपांतरण के लिए। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए क्या कहता है। श्रम और रोजगार मंत्रालय के कर्मचारियों के तेजी से शिकायत निवारण के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया गया है? तो देखिए, श्रम और रोजगार मंत्रालय ने कर्मचारियों की जो शिकायतें हैं उसके निपटारे के हेतु एक पोर्टल लॉन्च किया जिसका नाम है संतुष्ट पोर्टल। काफी इंपॉर्टेंट है। कहता है कि 2023 महिला विश्व कप फुटबॉल टूर्नामेंट की मेजबानी कौन सा देश करेगा? 2023 में, ध्यान रखिए, ये काफी कंफ्यूजिंग रहता है इस तरह का प्रश्न, है ना। चीन, जापान, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, सब लगता है कि सारा ही ऑप्शन में सही है। और तेईस, बाईस, इक्कीस जो नहीं भी हुआ उसका भी याद करना पड़ता है, तो ध्यान रखिएगा। तो महिला विश्व कप फुटबॉल टूर्नामेंट 2023 का मेजबानी करेगा ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, ध्यान रखिएगा।
अगला सवाल कहता है कि 9 सितंबर 2020 को किस विश्वविद्यालय ने 100 वर्ष पूरा कर लिया? तो ध्यान रखना है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी एएमयू ने 9 सितंबर 2020 को अपना 100 वर्ष पूरा कर लिया। अगर बात की जाए इसके संस्थापक की तो सर सैयद अहमद खान, ठीक है, कौन? सर सैयद अहमद खान, क्लियर है। कहता है अलायंस एयर की पहली महिला सीईओ कौन बनी है? ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अलायंस एयर की पहली महिला जो सीईओ बनी है इनका नाम है हरप्रीत सिंह। कौन? हरप्रीत सिंह। ये अलायंस एयर की पहली महिला सीईओ बनी है। अगर बात की जाए आईसीएओ का मुख्यालय तो ये मॉन्ट्रियल कनाडा में है। कहाँ पर है? मॉन्ट्रियल कनाडा में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, कह रहा है, थोड़ा टेढ़ा नाम है, थोड़ी यूरू लिप्पारा, थोड़ी यूरू लिप्पारा पहाड़ी कहाँ है? थोड़ी यूरू लिप्पारा पहाड़ी कहाँ है जिसे जैव विविधता विरासत का दर्जा दिया गया? नाम तो आपको याद ही हो गया, थोड़ी यूरू लिप्पारा। ये पहाड़ी कहाँ पर है जिसको कि जैव विविधता विरासत का दर्जा दिया गया? तो ध्यान रखिएगा, ये थोड़ी यूरू लिप्पारा जो पहाड़ी है ये केरल में, ठीक है ना, केरल में। देखिए बायोडाइवर्सिटी एक्ट 2002 में लागू हुआ है, ध्यान रखिएगा। वर्ल्ड नेचुरल कंजर्वेशन डे 28 जुलाई को मनाया जाता है, ये भी ध्यान में रखिए। और डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का हेडक्वार्टर ग्लैंड स्विट्जरलैंड में, इंपॉर्टेंट है। कहाँ पर है? ग्लैंड स्विट्जरलैंड में। ठूडू ठूडी यूरुलिप्पारा पहाड़ी केरल में। केरल से अगर बात आ गया तो देखिए केरल से इंपॉर्टेंट फैक्ट जो है हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ा था उसको भी एक बार रिवाइज कर लेना जरूरी है। तो हम लोगों ने देखा था कि आरिफ मोहम्मद खान केरल के गवर्नर हैं, ठीक है। उसके अलावा अगर बात किया जाए तो पेरियार टाइगर रिजर्व केरल में है। पेरियार टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? केरल में है ना। पराम्बिकुलम, पराम्बिकुलम टाइगर रिजर्व भी कहाँ पर है? केरल में ही है, ठीक है ना। और सतत विकास लक्ष्य 2019-20 में जो है पहले स्थान पर जो राज्य रहा था वह भी केरल था, क्लियर है। इसके अलावा केरल से संबंधित ये ध्यान रखें कि पहला हाथी रिहेबिलिटेशन सेंटर ये कुत्तूर डिस्ट्रिक्ट केरल में खोला गया। कहाँ पर? कुत्तूर डिस्ट्रिक्ट केरल। इसके अलावा अगर बात की जाए तो केरल में ही पहली एलएनजी बस सर्विस चली थी कोची में, first LNG bus service in Kochi. उसके अलावा एक और महत्वपूर्ण फैक्ट आपको ध्यान में रखना है कि स्पेस टेक पार्क कहाँ पर बनाया गया? तिरुवनंतपुरम केरल में। इतना केरल से संबंधित बात हमें ध्यान में रखना है। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न कहता है कि नीति आयोग ने किसकी अध्यक्षता में एक बहुआयामी गरीबी सूचकांक समन्वय समिति MPICC का गठन किया? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना, तो ध्यान रखिए इस तरह के प्रश्न काफ़ी पूछे जाते हैं और अक्सर जो है ऊपर ऊपर अगर आप पढ़ेंगे तो इस तरह का प्रश्न नहीं बन पाएगा। तो ध्यान रखिए, नीति आयोग ने संयुक्ता समादर संयुक्ता समादर की अध्यक्षता में एक बहुआयामी गरीबी सूचकांक समन्वय समिति MPICC का गठन किया है। MPI देखिए मल्टी प्रोवर्टी इंडेक्स ये जारी कौन करता है? UNDP, important है। और UNDP का मुख्यालय भी ध्यान रखिए न्यूयॉर्क में। कहां पर है? न्यूयॉर्क। देखिए और NDP क्या क्या जारी करता है? HDI plus gender inequality index, ये भी UNDP ही जारी करता है। ये जो MPI है मल्टी प्रॉपर्टी इंडेक्स, इसमें शामिल क्या क्या है? तो ध्यान रखिए, सवाल कई दफा पूछा पूछ लिया जाएगा आपकी इसमें शामिल कौन सा नहीं है। तो देखिए इसमें शामिल है education, health, standard of living, ये तीनों मोस्टली शामिल किया जाता है। ठीक है, अब नीति आयोग ने गठित किया है संयुक्ता समादर की अध्यक्षता में, तो नीति आयोग के उपाध्यक्ष जो हैं ये राजीव कुमार हैं और सीईओ अमिताभ कांत हैं। इन सारे बातों को आपको ध्यान में रखना है। क्लियर है? आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन को विकसित करने के लिए किसकी अध्यक्षता में टास्क फोर्स का गठन किया गया है? है ना? तो जो आर्थिक मामलों के सचिव हैं उनकी अध्यक्षता में एक नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन को विकसित करने का उनको प्रभार दिया गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, किस राज्य ने सभी बैटरी चलित वाहनों पर 100% कर छूट देने का निर्णय लिया है? तो ध्यान रखिए ये राज्य है तमिलनाडु। तमिलनाडु ने क्या छूट दिया अभी? तो सभी बैटरी से जो चलने वाले वाहन हैं उन पर 100% टैक्स जो है छूट दे दिया है। अगर बात की जाए तमिलनाडु के गवर्नर की तो ये हैं बनवारी लाल पुरोहित। काफी अच्छा नाम है देखिए, बनवारी लाल पुरोहित, और सीएम के स्वामी। देखिए तमिलनाडु में मीनाक्षी मंदिर है मदुरई में, ध्यान रखिएगा ये सब पूछा जाता है, मीनाक्षी मंदिर मदुरई में। इसके अलावा रंगानाथन स्वामी मंदिर भी है और बृहदेश्वर मंदिर भी है जो कि तंजावुर में है। ये तीन मंदिर काफी बार पूछा गया है, तो ध्यान में रखिए, मीनाक्षी मंदिर, रंगानाथन स्वामी मंदिर और बृहदेश्वर मंदिर, ये सब तमिलनाडु में है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, उद्योगों में नए निवेश को आकर्षित करने के लिए महाराष्ट्र सरकार ने कौन सी योजना को शुरू किया है? तो ध्यान रखिए, उद्योग में नए निवेशकों को आकर्षित करने के लिए महाराष्ट्र सरकार ने महापरवाना परवाना नामक एक योजना शुरू किया है। ठीक है, अगला सवाल है, पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय द्वारा दिया जाने वाला life time achieve excellence national award से किसे सम्मानित किया गया? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो ध्यान रखिए, पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के द्वारा दिया जाने वाला life time excellence national award मिला है अशोक साहनी को। अशोक साहनी जी को मिला है कौन सा अवार्ड? पृथ्वी विज्ञान के द्वारा दिया पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय द्वारा दिया जाने वाला life time excellence national award. इसी में दो चीज जरूर ध्यान में रखिए, ocean science technology national award मिला है एस एस शर्मा को। एस एस शर्मा जी को कौन सा मिला? Ocean science technology national award. उसके अलावा अगर बात किया जाए तो atmospheric science and technology national award मिला है सुरेश बाबू को। किसे? सुरेश बाबू। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है कि शांति, निशस्त्रीकरण और विकास के लिए इंदिरा गांधी पुरस्कार किसे मिला? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो ये मिला है डेविड एटनबरो को, इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार, शांति और निशस्त्रीकरण के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, aerospace company Northrop Grumman corporation ने N G fourteen C Y G N U S spacecraft का नाम किसके नाम पर रखा है? तो ध्यान रखिए, एरोस्पेस कंपनी है नॉर्थरोप ग्रुमैन, इसने जो है एक स्पेसक्राफ्ट है N G fourteen C Y G N U S, इसका नाम जो है कल्पना चावला के नाम पर रखा है। ध्यान रखिए। अभी देखिए, हाल ही में यूएई ने मार्स मिशन शुरू किया है, जिसका नाम होप प्रोब है, Hope H O P E probe, या नहीं तो इसका दूसरा नाम अगर पूछ ले तो ये है अलामल मिशन, अलामल ए एल अल अल अमल। अगला क्वेश्चन देखिए, कहता है हरित हरम कार्यक्रम किस राज्य ने शुरू किया? हरित हरम तो ये शुरू किया है तेलंगाना ने। तेलंगाना के सीएम कौन है? के चंद्रशेखर राव। तेलंगाना ने क्या शुरू किया अभी? हरित हरम कार्यक्रम। अब देख लीजिए तेलंगाना में क्या क्या है, तो महावीर हरिणा वनास्थली नेशनल पार्क बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। दुधवा, बेतवा, पलामू, बेतला, ये सब हम लोग रट के बैठे हुए हैं, एकदम ठोर पर है, दिखता नहीं है कि ऑप्शन घेरा जाता है। लेकिन दिक्कत यह है कि इस तरह के प्रश्न अब नहीं पूछे जाने लगे। ऐसा आपको नाम मिलेगा कि आपको लगेगा कि क्या ये तो भारत में हो ही नहीं सकता है, है ना। पता चला कि आपके वो बगल वाले राज्य में ही पड़ता है। तो देखिए कैसा कैसा इसमें आपको अलग-अलग तरह के, जैसे केरल में हो, छत्तीसगढ़ में हो, है ना, काफ़ी न्यू न्यू टाइप के जो है पूछे जाते हैं। तो इन सभी को ध्यान में रखना जरूरी है। तेलंगाना में कौन सा है? महावीर हरिना वनस्थली नेशनल पार्क, ये तो अच्छा नाम है, भगवान बजरंगबली के नाम पर है, याद हो जाएगा। इसके अलावा देखिए Marugavani, Marugavani national park. Next है कासू ब्रह्मानंदा रेड्डी नेशनल पार्क, है ना, तो ध्यान में रखिए तीन नेशनल पार्क को आपको ध्यान में रखना है, महावीर हरिना वनस्थली, कासू ब्रह्मानंदा रेड्डी नेशनल पार्क और मरुगवानी नेशनल पार्क। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, अटल किसान मजदूर कैंटीन किस राज्य ने शुरू किया? तो ध्यान रखिए अटल किसान मजदूर कैंटीन जो शुरू किया है हरियाणा ने। किसने? हरियाणा ने, ठीक है। इसके अलावा अगर बात किया जाए तो हरियाणा ने एक योजना शुरू किया समाधान से विकास, जैसे केंद्र ने शुरू किया था विश्वास, विवाद से विश्वास, इसी तरह से हरियाणा ने शुरू किया समाधान से विकास। इसके अलावा हरियाणा जो है ऐसा राज्य बना जिसने 75% जो है ये सीट आरक्षित कर दिया केवल वहाँ के जो लोकल है, मतलब मूल बाशिंदों के लिए। उसी तरह से मध्य प्रदेश ने भी 100% कर दिया है। ये हरियाणा और झारखंड ने 75 किया है। देखिए विश्व का पहला डबल स्टॉक कंटेनर, बहुत इंपॉर्टेंट, विश्व का पहला डबल स्टॉक कंटेनर जो है ये सोहना में स्टार्ट किया गया। और चौथा खेलो यूथ इंडिया गेम्स जो होगा ये हरियाणा के पंचकुला में होगा, फोर्थ, ठीक है। तीसरा कहाँ पर हुआ अगर आपको पता है तो एक बार आप कमेंट करके जरूर बता दीजिए। अगला प्रश्न देखिए क्या कहता है, शंघाई सहयोग संगठन एससीओ देशों के प्रमुख की परिषद की सम्मेलन की जो 30 नवंबर को मेजबानी कौन सा देश करेगा? ये तो कर चुका, ठीक है, एससीओ का। तो ये है भारत। कौन है? भारत। एससीओ में जो सदस्य देश हैं ये 8 है, पहले 6 थे, भारत और पाकिस्तान बाद में जुड़ा है, ध्यान रखना है।
अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, the India way strategies for an uncertain world, इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये हैं एस जयशंकर। एस जयशंकर। अगला सवाल देखिए क्या कहता है, फुवामुल्लाह और अडू अटोल, दो नाम पढ़े हम लोगों ने, क्या? फुवामु अल्लाह और फुवामुल्लाह और अडू अटोल यूनेस्को ने विश्व नेटवर्क ऑफ बायोस्फीयर रिजर्व में शामिल किया, यह किस देश में है? है ना, काफी टफ नाम है तो ध्यान रखिए, ये जो है मालदीव में। कहाँ पर है? मालदीव में। देखिए मालदीव के अगर राष्ट्रपति की बात की जाए तो ये हैं इब्राहिम मोहम्मद सोलह। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया, अभी जो हाल फिलहाल में जितना भी एग्जाम हुआ इसमें तीन चार बार ये क्वेश्चन को खींचा गया। तो इब्राहिम मोहम्मद सोलह जो है ये मालदीव के प्रेसिडेंट हैं और मालदीव की राजधानी माले। इसके अलावा अगर बात किया जाए तो भारत का जो है पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व को भी जोड़ा गया है, ठीक है, यूनेस्को ने विश्व नेटवर्क ऑफ बायोस्फीयर की श्रेणी में। और पन्ना कहाँ पर है? तो मध्य प्रदेश में, ठीक है, पन्ना कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न देखिए क्या कहता है कि नोटों की पहचान हेतु आरबीआई ने दृष्टिबाधितों के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो ये जो ऐप है इसका नाम है money. Money mobile app launch किया गया है। मनी का फुल फॉर्म भी याद रखिएगा, मोबाइल एडेड नोट आइडेंटिफायर, ठीक है। अब देखिए मनी के बारे में ये ध्यान में रखें कि यह केवल नोट का वैल्यू बताएगा, ये जो मनी ऐप है ये नकली है या असली है ये नहीं बताएगा। अब देखिए मनी से संबंधित चार स्टेटमेंट आपको दे दिया रहेगा, उसमें ऑप्शन एक दो दो तीन इस तरह से जो ऑप्शन मिलते हैं उस तरह से दे दिया रहेगा, तो उसमें ध्यान रखना है। पहला मान लीजिए कह देता है कि दृष्टिबाधितों की पहचान के लिए एसबीआई ने मनी ऐप लॉन्च किया, ठीक है, यह जो है नोट का वैल्यू बताएगा, इसके अलावा यह असली या नकली है यह भी बताएगा, और एक कोई स्टेटमेंट जोड़ देगा, इसमें से पूछेगा कौन सा सही है। तो केवल जो है ये नोट का वैल्यू बताएगा, असली नकली नहीं बताएगा, तो ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न देखिए क्या कहता है, कह रहा है कि किसने नॉर्मिंग द न्यू नॉर्मल नामक एक व्यवहार परिवर्तन अभियान शुरू किया है? द न्यू नॉर्मल नामक एक व्यवहार परिवर्तन अभियान शुरू किया है नीति आयोग ने। किसने? नीति आयोग ने, ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि केंद्र सरकार ने कितनी भाषाओं में twenty four into seven टोल फ्री मानसिक पुनर्वास हेल्पलाइन किरण की शुरुआत की। देखिए इंपॉर्टेंट है, ये किरण क्या है? तो एक टोल फ्री मानसिक पुनर्वास हेल्पलाइन है, ये कितना भाषा में शुरू किया गया है? तो देखिए ये तेरह भाषा में शुरू किया गया, थर्टीन लैंग्वेज में, है ना। और ये लॉन्च किसने किया? तो सामाजिक न्याय सोशल मिनिस्ट्री ने इसे लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कहता है LG Manoj Sinha, lieutenant governor Manoj Sinha ने जम्मू कश्मीर प्रशासनिक सेवा अधिकारियों के लिए कौन सी प्रणाली शुरू की है? इस प्रणाली का नाम है स्पैरो। स्पैरो प्रणाली जो है ये जम्मू कश्मीर के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं मनोज सिन्हा, उन्होंने प्रशासनिक सेवा अधिकारियों के लिए शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कहता है पेट्रोनेट एलजी लिमिटेड के प्रबंध निदेशक और सीईओ कौन है? तो ध्यान रखिए पेट्रोनेट एलजी लिमिटेड के जो प्रबंध निदेशक और सीईओ हैं इनका नाम है अक्षय कुमार सिंह। अक्षय कुमार सिंह। और पेट्रोनेट किसका मिश्रण है? तो आईओसी का है, गेल, ओएनजीसी, बीपीआईसीएल, है ना, BP Bharat petroleum, OIC, GAIL, ONGC, BPIL, इन सभी का मिश्रण जो है पेट्रोनेट है। और इसके प्रबंध निदेशक और सीईओ कौन है? अक्षय कुमार सिंह। ध्यान रखिए, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला सवाल है, 233 साल के इतिहास में एमसीसी मैरिलेबोन क्रिकेट क्लब की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? है ना? तो इनका नाम है क्लेयर कॉर्नर। क्लेयर कॉर्नर ये पहली महिला अध्यक्ष बनी है एमसीसी की। अगर आपसे पूछे कि पहला नन ब्रिटिश कौन था जो एमसीसी का अध्यक्ष बना था, तो ये थे Kumar Sangakkara. Kumar Sangakkara. MCC club London में है, 1787 में ये स्टेब्लिश किया गया था। अगला क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्या कहता है देखिए, भू राजस्व भुगतान के लिए किस राज्य ने पौती ऐप लॉन्च किया? कौन सा पौती ऐप? तो याद ये रखें, ये पौती ऐप लॉन्च किया है उड़ीसा ने। क्यों लॉन्च किया? तो भू राजस्व भुगतान के लिए। उड़ीसा के अगर सीएम की बात की जाए तो नवीन पटनायक, नवीन पटनायक। और इन्हें ये भी ध्यान रखिए, इन्हें पेटा ने अवार्ड दिया था, PETA, है ना। आगे देखिए, बलराम योजना जो कि एक किसान योजना है, ये भी उड़ीसा के द्वारा शुरू किया गया है। ध्यान रखिएगा, बलराम योजना एक किसान योजना है जो कि शुरू किया है उड़ीसा ने। उसके अलावा ध्यान रखिए, वर्ल्ड जो है 2023 में जो हॉकी कप होगा ये भारत में होगा और राउरकेला एवं भुवनेश्वर में होगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट 2023 का, है ना। फिर देखिए, उड़ीसा पहला ऐसा राज्य है जिसने कि आदिवासी छात्रों के लिए आईएसओ प्रमाणन पत्र प्राप्त किया। मोस्ट इंपॉर्टेंट। इसके अलावा देखिए, वेंकटा रायपुर एवं नैलिया शाही जो है ये एडी यूनेस्को ने इसको शामिल किया है। ठीक है, आगे देखते हैं। अगला सवाल है कि केंद्र सरकार ने भूविज्ञान और खनिज संसाधन के क्षेत्र में सहयोग के लिए किस देश के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया? तो भूविज्ञान और खनिज संसाधन के क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत ने फिनलैंड के साथ समझौता किया है। फिनलैंड की अगर राजधानी की बात की जाए तो हेलसिंकी, ठीक है, करेंसी है यूरो और पीएम जो है सना मरीन, ध्यान रखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, सना मरीन यहाँ की पीएम है, करेंसी यूरो, राजधानी हेलसिंकी, ठीक है। अगला देखिए, वर्ल्ड वैगन डे कब मनाया जाता है? तो वर्ल्ड वैगन डे एक नवंबर को मनाया जाता है। कब? एक नवंबर को। तो दोस्तों ये था अपना महत्वपूर्ण प्रश्नों का पार्ट टू। उम्मीद है आपको सारे प्रश्न याद हो गए होंगे अगर आपने इसे अच्छे से देखा होगा तो, ठीक है। इसका PDF आपको telegram पर मिल जाएगा। वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। मिलते हैं अगले लेक्चर में। धन्यवाद।